नमस्कार किसान भाइयों, मैं सतीश आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, इस टाइम पर अगर आपके खेत में बालियां निकल रही हैं तो बाली निकलते टाइम पर कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको समस्या देखने को मिल सकती है। जैसे अगर हम इस खेत में देखें तो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रही हैं पत्तियाँ पीली दिखाई पड़ती हैं, और अगर पत्तियाँ पीली दिखाई पड़ती हैं तो ये एक प्रकार का फफूंद जनित रोग हो सकता है, और अगर ये रोग बढ़ता है तो धान की फसल में नुकसान होता है। तो पत्तियां अगर आपको अपने धान में पीली दिखाई पड़ रही हैं तो इस तरीके की समस्या आपको अगर दिखाई पड़ती है, होती है, तो इसके लिए आपको फफूंद नाशक ज़रूर डाल देना चाहिए। दूसरी बात, इस टाइम पर बालियां निकल रही होती हैं। अगर बालियां पाँच परसेंट से कम निकली हैं तो कुछ ऐसी दवाएं हैं जिनको आप डाल करके और अच्छे से कंट्रोल कर सकते हो। लेकिन बालियां अगर पाँच परसेंट से ज़्यादा निकल आई हैं, बालियों की संख्या ज़्यादा निकल चुकी है, तो कुछ ऐसी दवाएं हैं जो बालियां निकलने के बाद आप नहीं डाल सकते हो। तो ये चीज़ आपको देख करके ही अपने धान की फसल में चीज़ों को डालना है। और बहुत से किसान भाई क्या करते हैं कि जब बालियां निकल जाती हैं, जैसे पूरी बालियां खेत में निकल गई, उस टाइम पर गंधी रोग से, गंधी कीट से बचाव के लिए कार्बनडाजिम डाल देते हैं, क्लोरोपाइरीफास डाल देते हैं। तो क्लोरोपाइरीफास अगर डालते हो तो बालियों पर सीधे अटैक होता है। नुकसान क्या होता है कि जैसे गंधी कीट लगा हुआ है, अब गंधी कीट अगर लगा हुआ है तो उसी टाइम पर फूल की अवस्था होती है। फूल की अवस्था में अगर आप क्लोरोपाइरीफास डालते हो तो फूल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, और फूल का अगर झड़ जाता है, नुकसान पहुंचता है, तो परागण की जो प्रोसेस होती है, क्रिया होती है, वो सही ढंग से नहीं होगी। और जब परागण सही ढंग से नहीं होता तो आप देखते हो कि गंधी कीट से तो आपने अपनी फसल को बचा लिया, क्योंकि गंधी कीट जो है नुकसान पहुंचा रहा था, बालियों का रस चूस रहा था, और उसकी जगह बचाने के लिए आपने क्लोरोपाइरीफास या, या ऐसी कोई दवाओं को डाल दिया जो आपकी फसल को नुकसान पहुंचाती है। तो परागण की प्रोसेस अच्छे से नहीं होगी और बालियों की खोखले की खोखलेपन की समस्या देखने को मिलेगी, जिससे आपकी फसल तो बच गई, यानी गंधी से तो बच गई, लेकिन नुकसान आपका उससे ज़्यादा हो गया। तो इसलिए जब बालियां निकल जाएं तो कोशिश करें कि उसके पहले अगर आप गंधी एक दो परसेंट खेत में दिखाई पड़ रही हैं तो आपको कोई दवा डालने की ज़रूरत नहीं है। और एक दो परसेंट अगर बालियां निकली हैं उसी टाइम पर गंधी दिखाई पड़ रही है या नहीं भी दिखाई पड़ रही, तो उस टाइम पर आप जो कुछ दवाएं हैं उनको डाल सकते हो। जैसे लैम्डा साइलोथ्रिन, इसको जो एक दो परसेंट बालियाँ निकली हैं उस टाइम पर डाल देते हो। इमिडाक्लोप्रिड भी डाल सकते हो। तो इससे जो है गंधी कीट पे आसानी से कंट्रोल हो जाएगा और आपकी फसल में जो गंधी से नुकसान होता है वो बच जाएगा। बाकी जो फफूंद जनित बीमारियां अगर आपको इस टाइम पर दिखाई पड़ती हैं तो फफूंद जनित रोग बीमारियों से बचाव के लिए भी आपको दवाओं को डालना पड़ेगा। बाली बाली निकलते समय बहुत से किसान भाई ज़ीरो ज़ीरो पचास डालते हैं, तो उसके लिए आपको थोड़ी सावधानी रखनी है। सावधानी क्या रखनी है कि अगर आप देखते हो कि धान की फसल में बालियाँ निकली हैं और फूल की अवस्था इस तरीके से फूल आपको चिपके हुए दिखाई पड़ते हैं, तो इस टाइम पर आपको उर्वरकें भी डालने से बचना है, क्योंकि इस टाइम पर उर्वरक डालोगे तो ये पौधे बालियों पर चिपकेंगे और बालियों पर उर्वरक जब चिपकेगी तो परागण की प्रोसेस अच्छे से नहीं होगी, तो इसलिए आपको इस टाइम पर नहीं डालना है। बाकी अगर आप बोरान डालते हो तो बालियाँ एक दो परसेंट निकली उसी टाइम डाल दो, या फूल बनने के पहले, यानी जब फूल बन रहा होता है, फूल बाली निकलने के एक दो दिन बाद से दिखाई पड़ता है, तो आप उसको पहले डाल दोगे तो परागण की प्रोसेस काफ़ी अच्छे से होगी और दाने का भराव अच्छे से होगा, जिससे उत्पादन पर सीधे-सीधे फ़ायदा मिलेगा। तो बस दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, धन्यवाद।